हुआ है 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 तोड़ी विए डिसकस्ट लेक्षर नंबर सेवन ऑफ लाइट शाप्टा ठीक है आज का जो हमारा टॉपिक है वह आज का हमारा टॉपिक है रूज तुब्रॉप इमेश्च पॉर कॉंक्यों मिरर मतलब क्या पढ़ना है हमें रूज पढ़ने हैं जो क्या होन इमेश्च पॉर्मिशन के लिए ठीक है उसने मैं कुछ चीज़े आपको बताना भूल गया हुँ टर्मिनल ऑजिव स्पेरिकल मिरर में देखो यह जैसे जो सेंटर आप कलेचर था हमारा सी वह जो कॉंक्यों में क्या होता है इंफ्रंट होता है इंफ्रंट होता है इंफ्र इससुरें में क्या हो रही है मतलबे हो घंचल में मतलब ब्रे Entrepreneur मिकल सामने विल्कुल उसी तरह से आपका प्रविक्ष्ण के लिए क्या हो जाएगा इस्टा बात है धायर में रतना है क्या हो जाएगा बराबर फोकस कैसे अब वर्चुन मतले इमेजर भी और क्या होगा यह जो जाएगा यहां से देखो प्रविक्ष्ण करते हैं देखे रूज तिक है यहां पर द्रॉज यहां पर द्रॉज करके दिखांगा ठीक है सबसे बढ़ेगा रूज देखो मतलब क्या हुआ कर रहा हूं यह क्या है हमारा स्पेरिकल मीरर बराबर कुन सा पांक्यों के लिए पढ़ेगा यह क्या हो गया मेरा करते हैं अगर प्रिंसिबल आइक्सी यह क्या होती है तो पास्टू क्या होती है चलती है इसको और प्रिंसिबल आप्सीज बेर हैं इसको तो रिफ्लेक्ट होकि किस से pass होती चली जाएगी focus से क्या होती जाएगी pass होती चली जाएगी तो यह है first rule है उसका मिनी क्या हुआ फिर से एक बार बतारो देखो अगर principle axis को कोई incident, parallel रही है तो reflected होके वो किस से चली जाएगी focus से जाते हुए निकल जाएगी, reflected हो जाएगी क्या रहा हुआ है और रे आप फॉकस और पांट्यूव मिरर पच्ब क्या बोला हुआ उसने एक निखाल की निखाना दो यहां पांट्यू रही होगी यह है हमारा focus, यह है हमारा center of curvature, क्या बोला हुआ है, light rays passing through the focus, focus से पास होती हुई गुजर रही होगी, बराबरे यह focus से जाती हुई पास हो रही है, बराबरे तो क्या हो रही है, कौनकी मेरा becomes parallel to the principal axis after the reflection, मजलब क्या हो जाएगा, कि reflection होने के वाद वो क्या हो जाएगी, पैरलल हो जाएगी, किसी इस principal axis को, simple मजलब क्या हो रहा है, यह क्या हो जाएगी, reflected ray, बचलब क्या हो रहा है, simple इसका उल्ठा यह है, first rule का उल्ठा क्या हो रहा है, यह second rule हो जेखो, क्या हो रहा है, जब rays incident ray किस से पास होती हुई जा रही है, focus से पास होती हुई जा रही है, त रिफ्लेक्टर रोन एक पाल दो क्या हो जाएगी पैललर टु दा प्रिंजिपल एक्सिस सेकंड रूल थर्ड रूल देखो क्या बता रहा है और रे आफ लाइट पासिंग थूरू देखो अब अब या पर देखो फिर से निकाल दिया मैंने मीरल मेरा कोल सा पांक क्यों मीरल अब क्या हो रहा है यह प्रिंसिपल एक्सिस यह है मेरा फोकस और यह है मेरा सेंटर ओफ करवेचर बदा में क्या पोन रहा है तो मीरल रे और पासिंग थूए जारा है तो उसके साथ क्या होगा देखो कौनके mirror is reflected back around the same path, मतलब क्या होगा, जैसे गया था वैसे ही क्या आएगा, सिम पर center of curvature से वापस होते हुए आएगा, देखो क्या बोला हुआ है, फिर से ही बार सम्झो, कोई incident रे अगर center of curvature से पास होते हुए, surface mirror के उपर टकराता है, तो reflected होने के बाद कैसे जाएगा, तो same हो जाएगा, cylinder of curvature से पास होते हुए, यह है third upper rule का meaning, ठीक है, अब बच्चा fourth rule कोल सा है, वो समझने की कोशिश करते है, देखो fourth rule कोल सा है, फिर से यहापे में बढ़ा आएगा, ponkyo mirror, यह है ponkyo mirror, वो principal axis, यहापे फिर से focus, बढ़ाबर यहापे फिर से C, अब क्या बोला हुआ हो, देखो, और ray of light, which is incident at a pole of a ponkyo mirror, is reflected back, making the same angle with the principal axis, मतलब उसका कहने का meaning यह है, अगर कोई इंस, यह pole होता है, बराबर है, तो अगर कोई भी incident ray, कुछ angle में pole से टकराती है, बराबर है pole पे टकराती है, pole जो point उस पे टकराती है, तो उतने ही angle से क्या हो जाएगी, reflected हो जाएगी, मतलब यहाँ पर रॉल्स है, आप लोगो के लिए image ड्रॉप करने के लिए, कौन से mirror के लिए, कौन के लिए mirror के लिए, एक बार जस्त रिपीट, टू सेकल में रेखो, सबसे बहुता रूल क्या हो रहा है, प्रिंसिबल एक्स को पार्डल आएगा, तो उसी around the path से क्या हो जाएगा, अगर कोई incident रहे, कुछ angle में क्या हो जाएगी, पोल से टकर आएगी, पोल पे टकर आएगी, तो उसी angle से क्या हो जाएगी, वो पोल से क्या हो जाएगी, रिप्लेक्टेट हो जाएगी, ठीक है, तो यह 4 rules, very important to drop image for a puncture mirror, thank you.